बोर्ड परीक्षा 2023 में विज्ञान के पेपर में 80 में से 75 नंबर फोड़कर आओगे। नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। अगर आप कक्षा टेंथ के विद्यार्थी हैं और बोर्ड परीक्षा 2023 की आप तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आप सभी बच्चों के लिए स्पेशल वीडियो है और इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको कक्षा 10 विज्ञान के सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं और ये क्वेश्चंस आपके गारंटेड है। अगर आपने ये क्वेश्चंस बोर्ड परीक्षा 2023 से पहले अच्छे से आपने तैयार कर लिया तो आप विज्ञान के पेपर में 80 में से पिचहत्तर नंबर का जो स्कोर है वो आप आराम से कर सकते हैं, यानी 80 में से पिचहत्तर नंबर है ये आप बोर्ड परीक्षा में पक्का कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है और ये जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये आपके चैप्टर नंबर 1 से चैप्टर नंबर 16 तक, यानी पूरी बुक के वो इम्पोर्टेंट वो गारंटेड क्वेश्चन सेलेक्ट किए गए हैं जो आपके इस बार बोर्ड परीक्षा 2023 में 100% आने वाले हैं। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है और वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी बच्चों से मेरी एक रिक्वेस्ट है, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रश्न संख्या 1 आपको दी गई है कि निम्न प्रश्नों में सही विकल्प का चयन कर उत्तर पुस्तिका में लिखिए। ओके, तो यहाँ पर पहला प्रश्न आपको दिया गया है कि अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से किस औषधि का उपयोग होता है। तो अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से किस औषधि का उपयोग होता है, तो उत्तर सहित ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से किस औषधि का उपयोग किया जाता है, तो इसमें आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं। इसमें पहला ऑप्शन आपको दे रखा है एंटीबायोटिक और दूसरा ऑप्शन है आपके एनाल्जेसिक और तीसरा है आपके एंटेसिड और द नंबर पर है आपके एंटीसेप्टिक। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा वो आप सभी को बताया कि अपच का जो उपचार है उसको करने के लिए हम किस औषधि का उपयोग करते हैं, एंटेसिड औषधि का उपयोग करते हैं। तो इसमें आपके सही ऑप्शन है वो आपका करेक्ट होगा। और आपको नोटबुक लेकर बैठना है और साथ साथ में ये क्वेश्चंस हैं ये आपको साथ साथ में अपनी नोटबुक में लिखने हैं। उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन आप देख सकते हैं और क्वेश्चन है वो आपके इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में है। और उसके बाद में जो दूसरा क्वेश्चन है वो आप देख सकते हैं कि आसुत जल की पीएच का मान है, तो आसुत जल है उसकी पीएच का मान है वो कितना होता है। तो ए ऑप्शन में आपके 9 दे रखा है और ब में आपके 7 दे रखा है और स में आपके 5 दे रखा है और द में आपके 3 दे रखा है। तो आसुत जल है वो क्या होता है, उदासीन होता है। तो इसकी जो पीएच का जो मान है वो कितना होता है, 7 होता है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा आपके ऑप्शन नंबर ब, यानी आसुत जल है उसकी पीएच का मान कितना होता है, सात होता है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके द वैल्यू ऑफ पीएच। आप देख सकते हैं इंग्लिश के अंदर ये क्वेश्चंस लिखा हुआ है, तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। उसके बाद में तीसरा जो प्रश्न है वो आपको दे रखा है कि निम्न में से उत्कृष्ट गैस नहीं है, उत्कृष्ट गैस नहीं है। और उत्कृष्ट गैस की जगह आपके एग्जाम में लिखा हुआ आ सकता है नोबल गैस, ओके, या हल्की गैस। तो निम्न में से उत्कृष्ट गैस नहीं है, यानी इनमें से कौन सी उत्कृष्ट गैस नहीं है, या हल्की गैस नहीं है, या फिर नोबल गैस नहीं है। तो इसमें ए ऑप्शन में आपको दे रखा है नाइट्रोजन, बी में आपको दे रखा है हीलियम, और स में आपको नियोन दे रखा है, और द में आपके आर्गन दे रखा है। तो इनमें से देखिए हीलियम, नियोन और आर्गन ये तीनों क्या होती हैं आपके उत्कृष्ट गैसें होती हैं, और जो हल्की गैसें होती हैं नोबल गैसें होती हैं, जबकि नाइट्रोजन है वो आपके उत्कृष्ट गैस नहीं है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा आपके ऑप्शन नंबर ए होगा। ओके, ये आपको अच्छे से तैयार करना है। और उसके बाद में नेक्स्ट आप देख सकते हैं, और जो क्वेश्चंस आपके इंग्लिश में लिखा हुआ है इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर है आपके कि पीतल एक मिश्र धातु है। तो पीतल है वो कौन कौन सी धातुओं की मिश्र धातु है? तो ए ऑप्शन में आपके दे रखा है तांबा प्लस टिन, और ब में आपके दे रखा है जिंक प्लस टिन, और स में आपके दे रखा है तांबा प्लस जस्ता, और द में आपके दे रखा है तांबा प्लस एल्यूमिनियम। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? तो जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि पीतल है वो एक मिश्र धातु है। पीतल क्या है? एक मिश्र धातु है, लेकिन पीतल है वो कौन कौन सी धातुओं की मिश्र धातु है ये आपको बताना है। तो आपको एक ट्रिक आपको याद रखनी है, पिताजी, ये नाम आपको याद रखना है पिताजी। ओके, यहाँ पर पी से आपका क्या अभिप्राय है? पी से है आपके पित्तल, ओके, ता से आपके तांबा, और जी से आपके जस्ता, यानी तांबा और जस्ता, यानी तांबा और जिंक। तो तांबा और जिंक या फिर तांबा या जस्ता, कौन सा ऑप्शन है आपके सही ऑप्शन है। तो पीतल है वो कौन सी मिश्र, कौन कौन सी धातुओं की मिश्र धातु है? तांबा और जस्ता की। तो इसमें ऑप्शन नंबर सही आपका करेक्ट होगा, ये आपको अच्छे से याद रखना है। उसके बाद में क्वेश्चन है वो इंग्लिश में है, तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। उसके बाद में पांचवा क्वेश्चन है आपके, सीनाबार किसका अयस्क है? तो सीनाबार है वो किसका अयस्क है, कौन सी धातु का अयस्क है, ये आपको बताना है। तो ए ऑप्शन में आपके सीसा दे रखा है, और ब में आपके आयरन दे रखा है, स में आपके कॉपर दे रखा है, और द में आपके मरकरी दे रखा है। तो मरकरी की जगह आपके पारा भी लिखा हुआ आ सकता है बोर्ड एग्जाम में। ओके, तो सीनाबार है वो कौन सी धातु का अयस्क है? तो मरकरी या फिर पारे का अयस्क है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा आपके ऑप्शन नंबर दे। ये भी आपको अच्छे से तैयार करना है। काफ़ी बार आपके बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है और इस बार के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके। उसके बाद में जो प्रश्न संख्या छः है आपके कि अचार में परिरक्षक के रूप में प्रयुक्त होता है, यानी अचार बनाने में निम्नलिखित में से किसका उपयोग होता है या अचार में परिरक्षक के रूप में प्रयुक्त होता है, तो इसमें से कौन सा प्रयुक्त होता है वो आपको बताना है। तो ए ऑप्शन में आपके एथेनॉल, बी में आपके एसिटिक अम्ल, स में आपके मेथेनॉल और द में आपके मेथेन।
तो अचार में परिरक्षक के रूप में प्रयुक्त होता है आपके एसिटिक अम्ल होता है। ओके, यानी अचार है उसमें परिरक्षक के रूप में प्रयुक्त होता है एसिटिक अम्ल। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा आपके ऑप्शन नंबर बी, जो आपको अच्छे से याद करना है। और ये क्वेश्चन आप इंग्लिश मीडियम में भी देख सकते हैं, तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सेवन है आपके कि एक परमाणु है, एक परमाणु है, क्वेश्चन नंबर सेवन है आपके कि एक परमाणु है, उसका इलेक्ट्रॉनिक जो विन्यास है वो आपको दे रखा है दो आठ सात, उस तत्व का आपको प्रतीक बताना है। ओके, तो दो आठ सात आपको दे रखा है, तीनों को आपको जोड़ना है, यानी सात आठ आपके पंद्रह और पंद्रह और दो आपके सत्रह, तो सत्रह नंबर यानी परमाणु संख्या सत्रह पर आपके कौन सा तत्व आता है, क्लोरीन आता है। और क्लोरीन का जो प्रतीक है वो आप जानते हैं सी एल होता है। तो ऑप्शन ए में आपको पी दे रखा है यानी फास्फोरस तो नहीं होगा, और बी में आपके सी एल यानी क्लोरीन होगा। ओके, तो क्वेश्चन नंबर सेवन है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपके ऑप्शन नंबर बी होगा। ओके, यानी उस तत्व का जो प्रतीक है वो क्या होगा, सी एल। और उसके बाद में नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन नंबर एट है कि कौन से यंत्र से रक्त दाब नापा जाता है। ये क्वेश्चन आपके हर बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, इस बार ये क्वेश्चन आपके सौ प्रतिशत आने वाला है, तो अच्छे से आपको ये तैयार करना है कि कौन से यंत्र से रक्त दाब नापा जाता है, यानी कौन सा यंत्र है जिससे हम ब्लड प्रेशर मापते हैं। तो ए ऑप्शन में आपके स्पाइग्नोमेनोमीटर, बी में आपके बेरोमीटर, स में आपके स्टेथोस्कोप और द में आपके इलेक्ट्रोमीटर। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो होगा आपके स्पाइग्नोमेनोमीटर, यानी कौन से यंत्र से रक्त दाब ब्लड प्रेशर नापा जाता है, स्पाइग्नोमेनोमीटर से मापा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आपके क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा, जो आपको अच्छे से याद करना है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके question number nine. Question number nine है कि मनुष्य में हृदय एक तंत्र का भाग है। मनुष्य में हृदय वो एक तंत्र का भाग है जो किससे संबंधित है, जो किससे रिलेटेड है। ओके, ये आपको बताना है। तो ए ऑप्शन में आपके क्या है, पोषण, और ब में आपके उत्सर्जन, स में आपके श्वसन और द में आपके परिसंचरण। तो मनुष्य में हृदय वो एक तंत्र का भाग है, एक सिस्टम का पार्ट है, और ये किससे संबंधित होता है, किससे रिलेटेड होता है, तो ये आपके होता है परिसंचरण से। ओके, यानी ऑप्शन नंबर द आपका इसमें करेक्ट होगा, आपको अच्छे से याद रखना है। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके कि मनुष्य में आमाशय एक तंत्र का भाग है। मनुष्य में क्या है, आमाशय, और वो क्या है, एक तंत्र का भाग है, एक सिस्टम का पार्ट है, जो किससे रिलेटेड है, किससे संबंधित है। तो ए ऑप्शन में आपके श्वसन, ब में आपके उत्सर्जन, स में आपके पोषण और द में आपके परिवहन। तो मनुष्य में आमाशय है वो एक तंत्र का भाग है जो किससे संबंधित है? पोषण से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर सही आपका इसमें करेक्ट होगा। आपको अच्छे से ये क्वेश्चन तैयार करना है। और उसके बाद में नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपके कि निम्नलिखित में निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है? तो इसमें से कौन सा पादप हार्मोन है ये आपको बताना है। तो ए में आपके जिब्रेलिन, ब में आपके एस्ट्रोजन, स में स में आपके इंसुलिन और द में आपके थायरोक्सिन। ओके, तो एस्ट्रोजन, इंसुलिन और थायरोक्सिन ये आपके पादप हार्मोन नहीं है। ओके, इसमें पादप हार्मोन कौन सा है आपके जिब्रेलिन। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आपके क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी कौन सा पादप हार्मोन है आपके जिब्रेलिन। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन नंबर बारह है आपके कि कोशिका विभाजन को कौन सा हार्मोन प्रेरित करता है। तो इनमें से आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं और इनमें आपको बताना है कि कोशिका विभाजन को कौन सा हार्मोन इनमें प्रेरित करता है। तो ए ऑप्शन में आपके एस्ट्रोजन, ब में आपके टेस्टोस्टेरोन, स में आपके ऑक्सिन और द में आपके साइटोकाइनिन। ओके, तो इस क्वेश्चन का सही जो उत्तर है वो आपको कमेंट में बताना है। ओके, यानी कोशिका विभाजन को कौन सा हार्मोन प्रेरित करता है। तो आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं और सही जो उत्तर है, सही जो ऑप्शन है वो आपको कमेंट में बताना है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन नंबर तेरह है कि सभी अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण, सभी अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण मस्तिष्क का कौन सा भाग करता है। तो ए ऑप्शन में आपके मेडुला, ब में आपके अग्र मस्तिष्क और ब स में आपके प्रमस्तिष्क और द में आपके अनुमस्तिष्क। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन आपको करेक्ट होगा आपके वो आपको बताना है। तो सभी अनैच्छिक जो क्रियाएं हैं उनका नियंत्रण मस्तिष्क का कौन सा भाग करता है? मेडुला करता है। तो ए ऑप्शन है वो आपका करेक्ट होगा इसमें। वो आपको ध्यान देना है कि सभी जो अनैच्छिक क्रियाएं हैं उनका कंट्रोल, उनका नियंत्रण है वो मस्तिष्क का कौन सा पार्ट करता है, कौन सा भाग करता है, वो करता है आपके मेडुला। तो ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें करेक्ट होगा। तो अच्छे से आपको ये वाला क्वेश्चन भी तैयार करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर चौदह है आपके कि मधुमेह रोग किस हार्मोन की कमी से होता है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मधुमेह रोग है वो किस हार्मोन की कमी से होता है, ये आपको बताना है। तो इसमें भी आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं। ए ऑप्शन में आपके थायरोक्सिन, ब में आपके इंसुलिन, स में आपके एस्ट्रोजन और द में आपके ऑक्सिन। तो मधुमेह रोग है वो किस हार्मोन की कमी से होता है, तो इसमें आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, थायरोक्सिन, इंसुलिन, एस्ट्रोजन, ऑक्सिन। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो होगा आपके इंसुलिन, यानी इंसुलिन हार्मोन की कमी से मधुमेह रोग होता है। और इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर ब होगा, यानी इंसुलिन। ओके, तो ये वाला प्रश्न भी आपको अच्छे से तैयार करना है।
उसके बाद में नेक्स्ट है आपके प्रश्न संख्या पंद्रह है कि प्रकाश का वेग सर्वाधिक होता है। तो प्रकाश का जो वेग होता है वो सर्वाधिक होता है, यानी सबसे ज़्यादा होता है। किस में होता है? तो ए ऑप्शन में आपके कांच में, ब में आपके पानी में, स में आपके हवा में और द में आपके निर्वात में। तो प्रकाश का वेग सर्वाधिक होता है किस में होता है वो आपको बताना है और कमेंट में इसका आंसर आप सभी बच्चों को बताना है। ओके, उसके बाद में प्रश्न संख्या सोलह है आपके कि मानव नेत्र जिस भाग पर, मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं वह क्या कहलाता है? तो ए ऑप्शन में आपको कॉर्निया दे रखा है, ब में आपके परितारिका, स में आपके पुतली और द में आपके दृष्टि पटल। कि मानव नेत्र है वो जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है तो वह भाग कौन सा है, तो उसका आपको नाम बताना है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट होगा वो आपको बताना है। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सत्रह है आपके कि ओम गुणा मीटर, ओम गुणा मीटर किस भौतिक राशि का मात्रक है? ओम गुणा मीटर है वो किस राशि का मात्रक है, किस राशि का यूनिट है वो आपको बताना है। तो ए ऑप्शन में आपके प्रतिरोध, तो जैसा कि आप सभी बच्चे जानते हैं कि प्रतिरोध का जो मात्रक है वो आपके ओम होता है। ओके, तो ये वाला नहीं होगा। उसके बाद में ब है आपके प्रतिरोधकता, तो प्रतिरोधकता का मात्रक क्या होता है आपके ओम गुणा मीटर, और धारा का मात्रक आप जानते हैं एम्पियर, और विभवांतर है उसका मात्रक क्या होता है वोल्ट होता है। तो प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, प्रतिरोधकता है इसको हम विशिष्ट प्रतिरोध भी कहते हैं। तो एग्जाम में आपके विशिष्ट प्रतिरोध भी आ सकता है इसकी जगह। ओके, तो विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता का मात्रक क्या होता है आपके ओम गुणा मीटर होता है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आपके क्या होगा, ऑप्शन नंबर ब होगा, यानी प्रतिरोधकता या विशिष्ट प्रतिरोध, जिसका मात्रक क्या होता है ओम गुणा मीटर। तो अच्छे से आपको ये वाला प्रश्न भी तैयार करना है। उसके बाद में प्रश्न संख्या अठारह है आपके विभवांतर मापने का यंत्र है, यानी विभवांतर वो किस यंत्र से मापा जाता है? तो ए ऑप्शन में आपके वोल्ट मीटर, ब में आपके एमीटर, स में आपके धारा नियंत्रक और द में आपके गैल्वेनोमीटर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा कि जो विभवांतर है वो कौन से यंत्र से मापा जाता है, वोल्ट मीटर से मापा जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा आपके ऑप्शन नंबर ए होगा। ओके, और अच्छे से आपको ये वाला प्रश्न भी तैयार करना है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि गंगा सफाई योजना कब प्रारंभ हुई थी? तो गंगा सफाई योजना है वो कब शुरू हुई थी, कब प्रारंभ हुई थी? तो ए ऑप्शन में आपके उन्नीस सौ छियासी, ब में आपके उन्नीस सौ चौरासी, स में आपके उन्नीस सौ बयासी और द में आपके उन्नीस सौ पचासी। तो गंगा सफाई योजना है वो कब शुरू हुई थी, कब प्रारंभ हुई थी? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आपके होगा ऑप्शन नंबर द, यानी गंगा सफाई योजना है वो आपके सन उन्नीस में प्रारंभ हुई थी। तो ये वाला प्रश्न भी आपको अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद में प्रश्न संख्या 20 है आपके, जो हर बार बोर्ड एग्जाम में आता है, निम्न में से किस नदी पर टिहरी बांध बना है? तो आपको बताना है कि किस नदी पर टिहरी बांध बना है। तो आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं। ए ऑप्शन में आपके नर्मदा नदी, ब में आपके यमुना नदी, स में आपके सरस्वती नदी और द में आपके गंगा नदी। तो जो टिहरी बांध बना हुआ है वो कौन सी नदी पर बना हुआ है? गंगा नदी पर बना हुआ है। तो इस क्वेश्चन का राइट जो आंसर है, करेक्ट जो आंसर है, सही उत्तर है, वो आपके ऑप्शन द होगा। यानी कौन सी नदी है जिस पर टिहरी बांध बना हुआ है? गंगा नदी पर। तो ये वाला प्रश्न भी आपको अच्छे से तैयार करना है, अच्छे से आपको याद करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 21 है आपके कि हिमाचल प्रदेश की प्राचीन जल संग्रहण प्रणाली है। तो हिमाचल प्रदेश की जो प्राचीन जल संग्रहण प्रणाली है उसको हम क्या कहते हैं? तो ए ऑप्शन में आपके कुलय, ब में आपके कट्टा, स में आपके बंदिश और द में आपके आहार एवं पाइन। तो हिमाचल प्रदेश की जो प्राचीन जल संग्रहण प्रणाली है उसको हम क्या कहते हैं? कुलय कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है, सही उत्तर है, वो आपके क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कुलय होगा, जो आपके प्राचीन जल संग्रहण प्रणाली मानी जाती है हिमाचल प्रदेश की। और उसके बाद में प्रश्न संख्या 22 है आपके कि जैव आवर्धन उत्पन्न करने वाला पदार्थ है। तो जैव आवर्धन उत्पन्न करने वाला पदार्थ है, कौन सा पदार्थ है? तो ए में आपके पीड़कनाशी, ब में आपके डीडीटी, स में आपके शाकनाशी और द में आपके उपयुक्त सभी। तो जैव आवर्धन उत्पन्न करने वाला पदार्थ आपके पीड़कनाशी होता है और डीडीटी भी होता है, शाकनाशी भी होता है। तो ये तीनों ऑप्शन आपके करेक्ट हैं, तो इसलिए ऑप्शन नंबर द आपके इसमें आने वाला है, यानी उपयुक्त सभी। जैव आवर्धन उत्पन्न करने वाला पदार्थ है आपके पीड़कनाशी भी है, डीडीटी भी है, शाकनाशी भी है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर द आपका इसमें करेक्ट होगा। और अच्छे से आपको ये वाला क्वेश्चन याद करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 23 है आपके कि खाद्य जाल में ऊर्जा का प्रवाह होता है। तो खाद्य जाल है उसमें ऊर्जा का प्रवाह होता है, किस प्रकार का होता है? तो ए ऑप्शन में आपके एक दिशीय, ब में आपके द्विदिशीय, स में आपके त्रिदिशीय और द में आपके चतुर्दिशीय। ओके, तो खाद्य जाल है उसमें ऊर्जा का प्रवाह होता है आपके एक दिशीय होता है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आपके क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा, जो आपको अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन नंबर 24 है कि नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु आवश्यक है। ये क्वेश्चन भी आपके 100% इस बार बोर्ड एग्जाम में आने वाला है, तो अच्छे से ये क्वेश्चन तैयार करना है। हर बार ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में रिपीट होता है। तो नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु आवश्यक है, तो ए में आपके सिलिकॉन, ब में आपके क्रोमियम, स में आपके यूरेनियम, द में आपके एल्यूमिनियम। तो नाभिकीय ऊर्जा प्रदान करने वाले या प्राप्त करने हेतु कौन सा इसमें आवश्यक है, कौन सा तत्व आवश्यक है इसमें? यूरेनियम। ओके, यानी नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु आवश्यक क्या है? यूरेनियम। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है, सही उत्तर है, वो आपके ऑप्शन नंबर सही होगा। ओके, जो आपके नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु आवश्यक है, तो क्या है आपके यूरेनियम, जो आपको अच्छे से याद करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 25 है आपके कि बायोगैस का मुख्य घटक है। तो बायोगैस है उसका मुख्य घटक क्या है? तो ए ऑप्शन में आपके मीथेन गैस, ब में आपके इथेन गैस, स में आपके ब्यूटेन गैस और द में आपके हाइड्रोजन गैस। तो बायोगैस है उसका मुख्य घटक क्या है? आपके मीथेन गैस है। तो यानी इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आपके ऑप्शन नंबर ए होगा, जो बायोगैस का मुख्य घटक माना जाता है मीथेन। और मीथेन है ये एक प्रकार की गैस है जो आपके गोबर में पाई जाती है और इसका जो फॉर्मूला है, जो सूत्र है, वो आपको याद रखना है सी एच फोर। ओके, ये आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद में नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन नंबर 26 है आपके कि विद्युत ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करने की जो युक्ति है उसको क्या कहते हैं? यानी विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली जो युक्ति होती है उसको हम क्या कहते हैं? तो ए ऑप्शन में आपको जनित्र दे रखा है, ब में आपको मोटर दे रखा है, स में आपको वोल्टमीटर दे रखा है, एम और द में आपके एमीटर। तो एमीटर का क्या कार्य होता है आपके धारा मापने का, और वोल्टमीटर का काम क्या होता है आपके विभवांतर मापने का, और जो मोटर है उसका क्या क्या काम होता है? विद्युत धारा है, जो विद्युत ऊर्जा है उसको यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करना। और जनित्र का क्या काम होता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने का। तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करने वाली जो युक्ति है उसको हम क्या कहते हैं? मोटर कहते हैं, यानी विद्युत मोटर कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा आपके ऑप्शन नंबर बी होगा, ऑप्शन नंबर बी, जो आपको अच्छे से याद रखना है। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन नंबर 27 है, जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके चैप्टर नंबर 13 का है। 27वां क्वेश्चन है आपके चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है। तो चुंबकीय फ्लक्स का जो मात्रक है वो आपको बताना है। ए ऑप्शन में आपके वेबर, बी में आपके एम्पियर, स में आपके वोल्ट और द में आपके वाट। ओके, तो चुंबकीय फ्लक्स है उसका मात्रक आपके क्या होता है? वाट है वो आपके शक्ति का मात्रक होता है, वोल्ट है वो आपके विभवांतर का मात्रक होता है और एम्पियर है वो आपके धारा का मात्रक होता है। तो बचा हुआ है आपके वेबर, तो जो आपके किसका मात्रक है? चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा आपके ऑप्शन नंबर ए होगा, जो आपको अच्छे से याद करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 28 है, जो काफी बार बोर्ड एग्जाम में रिपीट हो चुका है, विद्युत आवेश का मात्रक है। तो जो इलेक्ट्रिक चार्ज है उसका यूनिट है वो क्या होता है? विद्युत आवेश का जो मात्रक है वो क्या होता है? तो ए ऑप्शन में आपके कूलाम, बी में आपके वोल्ट, स में आपके एम्पियर, द में आपके ओम। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा आपके ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी विद्युत आवेश का जो मात्रक है वो क्या होता है? विद्युत आवेश का मात्रक कूलाम होता है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर उनतीस है आपके कि विद्युत बल्ब का तंतु, विद्युत बल्ब का जो तंतु होता है वो किस धातु का बना होता है? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और 100% इस बार आपको बोर्ड परीक्षा और Science के पेपर में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। विद्युत बल्ब का तंतु है वो किस धातु का बना होता है? 100% ये क्वेश्चन आपके आने वाला है इस बार बोर्ड परीक्षा 2023 में, अच्छे से आपको तैयार करना है। तो विद्युत बल्ब का जो तंतु है वो किस धातु का बना होता है? इसमें आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन नंबर ए में आपके लोहा, बी ऑप्शन में आपके टंगस्टन, स में आपके तांबा और द में आपके सोना। तो विद्युत बल्ब का जो तंतु है वो कौन सी धातु का बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। ओके, यानी विद्युत बल्ब का जो तंतु है वो कौन सी धातु का बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। तो ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का आपके करेक्ट आंसर होगा, जो आपको अच्छे से याद करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर तीस है आपके कि 6 वोल्ट बैटरी से गुजरने वाले एक कूलाम आवेश को कितनी ऊर्जा दी जाती है? तो यहाँ पर विभवांतर आपको दे रखा है 6 वोल्ट, कितना दे रखा है? 6 वोल्ट। और जो आवेश है, आवेश है, आवेश को क्यू से दर्शाते हैं, तो आवेश है वो आपको दे रखा है एक कूलाम। आपको ज्ञात क्या करना है? ऊर्जा ज्ञात करनी है, यानी कार्य ज्ञात करना है। तो W बराबर आपके एक सूत्र होता है V अपॉन Q। तो यहाँ पर V का मान है 6 और Q का मान है 1, 1 को 6 से भाग देंगे, विभाजित करेंगे तो 6 आएगा, यानी 6 जूल आएगा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें करेक्ट होगा। और अच्छे से आपको ये वाले सारे प्रश्न तैयार करने हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताए हैं, पूरी बुक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने बताए हैं और इन क्वेश्चंस के आपके 100% आने के इस बार चांस है। तो अच्छे से ये कंप्लीट क्वेश्चन आपको तैयार करने हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए।